दोस्तों देखिए, ये जो सरिया दिख रहा है वो सरिया को हम करांग कैसे मारते हैं आप देखिए। इसको हम अकेले किस तरह से करांग मारते हैं आप ध्यान से देखिए और सीखिए, इस तरह से काम करना सीखिए। तो हम एक कोई लेबर नहीं लेंगे इसमें, हम अकेले इसको करांग मारेंगे। तो सरिया जो है कलम में जोड़ेंगे, कलम में छोटा सरिया हो गया है उसमें जोड़ेंगे। तो जोड़ेंगे, जोड़ने से पहले आपको यहाँ पे करांग मारना है। तो चलिए दिखाते हैं करांग कितना फीट मारना है और कैसे करांग मारते हैं, हम अकेले आपको दिखाएंगे इस वीडियो में, ताकि इस वीडियो में अंत तक बने रहें। और जो नया है सब्सक्राइब कीजिए, तब बेल आइकन दबा दीजिए। तो देखिए दोस्तों करांग मारते हैं। तो करांग मारने के लिए डेढ़ फीट हम नापी लिए अठारह इंच। अठारह इंच मतलब यहाँ पे दागी नहीं दिए, नीचे दागी दिए ज़मीन में, ज़मीन में दागी दिए दिए उसका हिसाब से हम इसको करांग मारते हैं। तो चलिए दिखाते हैं करांग किस तरह से मारते हैं। तो पहले देखिए कि हम अकेले किस तरह से मारते हैं। इसमें क्या करते हैं, बहुत मिस्त्री हेल्पर का जरूरत लेता है, तब हेल्पर नहीं लेंगे। तो देखिए अकेले करांग किस तरह से मार के मार देते हैं। वहाँ पर सरिया जो अकेले जोड़ देते हैं, मतलब हेल्पर है, हेल्पर दूसरा काम कर रहा है। तो देखिए इस तरह से एक करांग हो चुका है, तो ये बहुत आसानी से हो गया है। तो आप भी सोचिएगा तो इस तरह से, तो वीडियो देखिए इस तरह से कीजिए तो बहुत आसानी से बैंड हो गया थोड़ा सा, इसलिए सीधा कर दे, मतलब बैंड हो सकता है, दोनों हेल्पर रहेगा तो पर भी बैंड होगा, तो इस तरह से सीधा कर लेना। और देखिए जितना सरिया सब करांग मार के दिखा देता आपको, एक नहीं सब मार के दिखा देते, ताकि आप इस तरह से करांग मारना सीखिए। और अकेले हम किसे जोड़ते हैं, जो कलम में जोड़े जोड़ेंगे हम, ये जो सरिया जो अकेले कलम में जोड़ते हैं, रिंग भी बांध के दिखा देते हैं किस तरह से करते हैं। तो पूरा वीडियो अंत तक देखिए, तब समझ में आ जाएगा किस तरह से हम कर रहे हैं इस तरह काम। बहुत मिस्त्री को पता नहीं है जो अकेले कैसे करांग मारते हैं, और अकेले करांग मार के बाद जोड़ेंगे कैसे, पकड़ नहीं पकड़ेगा तो कोई हेल्पर नहीं। तो इस तरह से सब कुछ अकेले होगा, लेकिन आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। तो देखिए इस तरह से करांग हो चुका है, इसमें जो है सरिया जोड़ेंगे, छत जो नीचे वाला जो कलम के लगा हुआ उसमें जोड़ेंगे। ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया तो इसको थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं, मतलब ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया तो सीधा करना, अगर काम रहेगा तो मतलब काम रहेगा तो फिर से बैंड मार देना। तो देखिए जितना सरिया है हम पूरा सब बैंड मार, जितना सरिया है पूरा करांग मार के हम दिखा देते हैं, इस तरह से करांग मारते हैं। देखिए आप देख सकते हैं मेरा सामने है सामने वीडियो दिखा रहे हैं, हम अकेले कर रहे हैं किस तरह से, उस तरह से आप भी कीजिए। बहुत आसानी से, कोई हेल्पर का ज़रूरत नहीं होगा। हेल्पर दूसरा काम कर सकते हैं, आप क्रांग मार सकते हैं अकेले अकेले क्रांग मार के बाद फिर जोड़ सकते हैं, अकेले जोड़ने के बाद रिंग भी डाल सकते हैं, रिंग भी बांध सकते हैं। तो देखिए किस तरह से हम इस वीडियो में दिखा देते हैं आपको कि आप भी इस तरह से करना सीखिए। और दोस्तों इस चैनल में अगर कोई नया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए। उसमें क्या होता है दोस्तों, हम जब आप लोगों को नॉलेज नॉलेज वीडियो देने वाले हैं। तो देखिए रिंग जो है, रिंग किस तरह से डालते हैं। देखिए रिंग को हम खोल लेते हैं पहले। खोलने के बाद ये इस तरह से सही कर लेना। इसको जो बैंड रहता है, टेपर रहता है, इसको सीधा कर पहले इंची टेप से नापी कर लें कितना रिंग लगेगा इसमें, यहाँ तक कितना रिंग लगेगा ऐसे माप सकते हैं। नहीं तो ईंट है, आपको दो ईंट में एक रिंग डाल सकते हैं, इस तरह से नापी होता है। दो ईंट में एक इंच मतलब दो ईंट में आपको छः इंच हो जाएगा। तो छः इंच में एक गो रिंग का दूरी होता है छः इंच दूरी दूरी में, तो इसमें छः गो रिंग डालते हैं। तो देखिए रिंग को सब सीधा करके डालिएगा, क्योंकि ऊपर नीचे रिंग है और नी रिंग जो है बेंड रहता है, उसको सीधा करके डालिएगा। जो सरिया रखा हुआ देखिए ईंट के सामने, वो सरिया आप किस तरह से बनाते हैं वो भी देखिए। तो दोस्तों ये वीडियो में आवाज़ नहीं लगाए, इसलिए हम घर में आवाज़ लगाए हैं, क्योंकि इसमें जो होता है छठ पूजा का त्यौहार चल रहा है, वहाँ पे गाना बज रहा है तो म्यूजिक बहुत आवाज़ आ रहा है, इसलिए हम यहाँ पे घर में आवाज़ लगाए, वीडियो में आवाज़ नहीं दिए, उसमें सुनाई नहीं दे रहा वीडियो में आवाज़ में। तो देखिए हम घर में आवाज़ लगाए इसलिए थोड़ा सा सेट नहीं होता। आप देख सकते हैं काम पूरा दिखा देते हैं आपको, काम का कोई गड़बड़ नहीं है, काम सही से दिखा देते हैं। इस तरह से पूरा रिंग डाल लीजिए आप, जितना रिंग है दोस्तों बढ़िया से डाल लीजिए। बैंड जो है सीधा करके डालिएगा। छः गो रिंग डाल दिए हैं, उसमें सरिया किस तरह से बांधते हैं देखिए आपको दिखाते हैं। इस तरह से जो किराग है यहाँ पे ऊपर में लगाना, यहाँ जो ऊपर है वहाँ पे लगाना। तो देखिए लग दिखा दिया आपको। तो पहले तार ले लेना है दोस्तों, पहले तार ले, ले लीजिएगा। देखिए दोस्तों और एक बात, जहाँ पे आप अकेले बांध सकिएगा वहीं पे बांधिए, जहाँ पे नहीं होगा वहाँ पे हेल्पर का हेल्पर को ले लीजिए, उतना रिस्क लेने का जरूरत नहीं है। तो देखिए हम अकेले कैसे बांधते हैं, इस तरह से मोड़ दीजिएगा, तार को पूरा टाइट करके मोड़ दीजिएगा। एक तरफ बांध गए और नीचे भी एक तरफ बांध देते हैं।
देखिए यहाँ पे एक एक सरिया जोड़ेंगे क्योंकि एक एक छोटा हो गया है। और देखिए इसको तार फिर से लीजिएगा और फिर से तार को मोड़िएगा और इस तरह से बांध दीजिए, पूरा टाइट करके बांध दीजिए। मेरा हो चुका है, इसको टाइट कर देने से हो जाएगा पूरा। तो देखिए आपका सामने है, बांध दिए हैं, पूरा बांध दिए। और देखिए इसको नापी कर लेते तो आप छः छः इंची दूरी में नापी कर सकते हैं। हम देखिए छः छः इंची में दूरी में नापी कर सकते हैं आप, तो हम ये हिसाब से मार देंगे। ऊपर से बांधना हो आपको तो आप तो जो रिंग है, रिंग तो एकदम सही से डाल दिए, कितना रिंग लगेगा इसमें, तो ये हिसाब से ऊपर से बांध के आए कोई परेशानी हो नहीं होगा। और नीचे से बांध के जाइएगा तो दोस्तों नीचे वाला जो रिंग है ऊपर कीजिएगा तो ऊपर में घसकते रहेगा, उसमें अच्छा नहीं लगेगा आपको बांधने में, सब रिंग आपके पास पहुंच जाएगा। तो देखिए ऊपर से बांधिएगा तो ऊपर से बांधने के लिए बहुत बढ़िया होगा। देखिए ऊपर से कोई दिक्कत नहीं होगा, इस तरह से ऊपर से बांधिए। आप पूरा खी टाइट करके बांधिएगा, इधर उधर घूमना नहीं है, सरिया जो इधर उधर जाना नहीं है। देखिए आपको पूरा टाइट करके बांध के दिखाई थी, ये थोड़ा सा बैंड हो गया, बैंड को हम सीधा कर देंगे। तो यह इसमें सीधा कर बैंड करके बांधना नहीं, आपको दिखा रहे हैं इसके चलते, तो पूरा सीधा करके बांधिएगा। इस तरह से कालम सेट करना सीखिए, रिंग बांधना सीखिए। बहुत मिस्त्री क्या करते हैं, कलम में जो है सरिया किस तरह से जोड़ते हैं वो भी पता नहीं है, और जो केरांग मारते हैं उसको तो पता ही नहीं किस तरह से केरांग मारते हैं, और इसको जो तार घुमाने भी नहीं आता। तो तार हम किस तरह से घुमा रहे हैं वो भी ध्यान से देखिए, आपको पूरा टोटल समझ में आ जाएगा। अगर इसमें दोस्तों समझ में नहीं आ रहा दोस्तों, इसको तार पेंडिंग में किस तरह से करते हैं उसको समझ में नहीं आ रहा, तो दोस्तों मेरा डिस्क्रिप्शन में वीडियो बहुत दिया हुआ वीडियो का, इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, तो लिंक पे आप देख सकते हैं किस तरह से हम तार बांधे, क्योंकि वहीं पे आवाज़ सामने से लगाए वो बढ़िया हो गया है, और इसमें आवाज़ नहीं लगाए तो आवाज़ मेरा आवाज़ और बांधना मैच नहीं हो रहा, तो थोड़ा गड़बड़ लग रहा है। तो आप लोग ऐसा मतलब गड़बड़ ना सोचिए, तो देखते जाइए समझ में आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से इसको ऊपर कर लिए, अच्छे अच्छे इंची दूरी में बांधिएगा। इस कलम में जो सरिया रिंग डालेंगे तो रिंग छः छः इंची दूरी में बांधिए, बड़ी बहुत बढ़िया होगा। आप इस तरह से कीजिए, तब पूरा रिंग बांध के आपको दिखा देते हैं इस तरह से किस तरह से बांधते हैं वो भी दिखा देते हैं, आके ध्यान से देखिए। और दोस्तों इस चैनल में अगर कोई नया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और समझ में नहीं आया तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगर सब्सक्राइब करने से क्या, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देने से क्या होगा आपका, हम हर एक तरह का नया नया वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहें, ताकि आप लोग नॉलेजदार वीडियो लाते रहें। तो आप लोग देखिए और काम करना सीखिए। हर एक तरह से काम होता है, काम करने का बहुत टेक्निकल होता है दोस्तों। ये जो सरिया है, सरिया बांधने का वाला टेक्निकल होता है बहुत। हम जो करांग मारे हैं, करांग मारने के देखिए अच्छे अच्छे इंची दूरी में दे दिए। करांग मारने का बहुत टेक्निकल होता है दोस्तों। हम यहाँ पे अकेले मारे हैं, बहुत जगह में हम हम भी बहुत जगह में एक अल्फा नहीं, फिर साबल डाले, फिर एक गो एक गो पाइप डाले, फिर उससे करांग मारे। उसी से होता है दोस्तों, इसी में होता है, कोई दिक्कत नहीं होगा। इस तरह से आप मार सकते हैं। इस तरह से क्या होता है, अकेले काम होगा। और वो जो जिस तरह से हम दिखाते पाइप लगा के उसमें दो गो हेल्पर चाहिए। तो देखिए इसको हो चुका है पूरा, इस तरह से पूरा बांधना बांधिए इस तरह से, कोई गड़बड़ नहीं होगा दोस्तों। अगर पूरा टाइट करके बांध लीजिए तार बांध के, और नीचे जितना रिंग है सब बांध लेंगे। तो देखिए आज का वीडियो इतना है दोस्तों, ये वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा दोस्तों। और अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट करके बता सकते हैं, फिर से वीडियो अपलोड कर देंगे, आप लोग देखते जाइए और सीखिए इस तरह से। और दोस्तों अगर वीडियो लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से सीखिए। और दोस्तों क्या है, छठ पूजा पार हो जाएगा तो हम इस तरह से आवाज़ लगाएंगे, आप ध्यान से देखिए।